नमस्कार दफॉलॉप के लाइब सेशन में आपका स्वागत है बहुत बड़ी खबर के साथ हम हाजिर हुए हैं आप जानते हैं कि लोगसभा चुनाओं की तारीकों का ऐलान कभी भी हो सकता है और इससे पहले भारतिय जन्ता पार्टी ने अपने उम्मिदवारों की पहली पर उम्मिदवारों का ऐलान कर दिया गया है इसमें एक बड़ा जो फैसला किया गया है वो है राजमहल का राजमहल लोगसभा सीट पर खास निगा थी और यहां से ताला मरांडी जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं दो बार के विधायक रहे हैं उनको बनाया गया है राजमहल लोगसभा सीट से परत्यासी वहीं हजारी बाग से मनीज जैसवाल इस बार चुनाव लड़ेंगे जैन सिन्हा वहां मौजुदा सांसद हैं लेकिन उन्होंने आज ही ट्वीट करके यह बात बताई थी कि वो सक्रिय चुनावी राजनीती से सन्यास लेना चाहते ह उन्होंने जेपी नड़ा को इस बात से अउगत करा दिया था और वो बैस्वीक जलवायू परवरतन संबंदी समस्याओं पर काम करना चाहते हैं आना कि वो बात है तो एक बड़ी बात यह है कि लोगसभा सीटों पर परत्यासियों का आयलान किया गया है आपको बता दें क कि सोला राज दो कैंदर सासित परदेशों में 195 सीट पर निने हुआ है इसमें से 34 कैंद्रिय मंत्री राज्य मंत्री सूची में शामिल है लोगसभा ध्यक्ष का भी नाम इसमें शामिल है बता दें कि तो पूर्व मुख्य मंत्रियों को भी लोगसभा चुनाओं लड़ाया जा रहा है इसके अलावा जो उम्मिद्वारों की लिस्ट जारी की गई है 145 उम्मिद्वारों की उसमें 47 युवा प्रत्यासी है 28 महिला हैं SC वर्ग से 27 उम्मिद्वारों को जगह मिली है ST के वर्ग से 18 उम्मिद्वार हैं वहीं पिछला वर्ग से 57 उम्मिद्वारों को ल और मैं आपको एक एक नाम पढ़कर बताने वाला हूँ कि किन किन लोगों को किन किन सीटों से चुनाव में उतारने का फैसला किया गया है। जमसेद पूर से विद्दूद बरन महतो को उमिदवार बनाया गया है। अब मैं अपने बरिष्ट सहयोगियों को जोड़ूंगा और उनसे बाचित करूंगा और इस पे पूरी चर्चा करूंगा कि जो परतियासियों की लिस्ट जारी की गई है। उसमें किन बातों का ध्यान रखा गया है और जो परतियासि चुने गए हैं। उसके पीछे बारतिय जन्ता पार्टी की सोच क्या रही होगी अभी भी तीन सीटों पर परतियासियों का अयलान बाकी है। तो उसको किस आधार पर अभी फिलहाल दूसरे चरन के लिए लंबित रखा गया है। तो मैं सहयोगों के एक एकर जोड रहा हूँ और उनसे बातचीत करके और आप तक बात पहुंचाना चाहूंगा। पहले जो हमारे सहयोगी हैं वो हमारे वरिश्पत्रकार मनोच पांडे हैं और उनसे हम चर्चा करेंगे बाचीत करेंगे और आप तक तमाम जानकारियां जो हैं हम पहुंचाएंगे कि किस तरह से वो देखते हैं इस लिष्ट को और उनका क्या कहना है तो आपको बता दें कि 16 राज्जी और दो केंदर सासित परदेशों के 195 सीटों पर उमिदवारों के नाम का एलान किया गया है और उसमें से 11 जो सीटें हैं जारखंड में फिलाल 11 सीटों पर उमिदवारों का एलान किया गया है तो मनोच पांडे हमारे साथ फॉन लाइन पर जुड़ गये हैं मनोजी स्वागत है आपका जानकारी आपको मिली होगी कि 11 सीटों पर उम्मिद्वारों का जार्खन में एलान किया गया है पहली परतिक्रिया तो आप से यह चाहूंगा कि कैसे देखते हैं आप इस लिश्ट को देखिए सबसे पहले तो अपने तमाम दर्शकों का एक बार फिर से दर्शकों को बताना चाहूंगा कि सबसे पहले हम लोगों ने ही जो दो सीटों का नाम कटा है वो उन दो सीटों में सटिक अनुमान फॉलो अपका ही है जैन सिना का जैसे अजारी बाग से कटा और सुदर्शन भगत लोहरदगा से कटा तो ये दोनों सीटों पे और इवन राजमहल में भी आप पता होगा हमने ही कहा था कि ताला मारांडी की संभावनाय सबसे अधिक है अब बचे दो सीट बीजेपी के पास जहार खंड में ए चुद्री ही उमिद्वार होंगे अब आजये धनबाद की बात तो धनबाद में चुकी अगर देखिए या तो धनबाद या तो चत्रा दो में से एक का ही नाम कटेगा ऐसी ये संभावना इस वज़ेसे है कि वो राजपुत समुदाय से जो है दो उमिद्वार है तो दो में से एक का कटना है तो अगर धनबाद से कटा पी अन सिंग का तो चत्रा से सुनिल सिंग को मिल सकता है फिर से टिकट अगर चत्रा से कट गया सुनिल सिंग का नाम तो यहां फिर से पियन सिंग को धनवाद से मिल सकता है लेकिन जो पार्टी में चर्चा है धनवाद से गनेश मिस्रा का भी चर्चा है धनवाद से जो बीजेपी के विधायक है राज सिना उनकी भी चर्चा है चत्रा में कई एक उमिद्वार है बीजेपी के पास उसमें प्रबल जो उमिद्वार है वो है पांकी के बिधायक जो कुस्वाहा जी एस बीपी महता वो एक उमिद्वार है प्रबल है योगेंदर परताप सिंग है मनोज सिंग है और किसले तिवारी जो युवा मोर्चा के अध्यक्स थे हैं यहां पे काफी लंबी सुची है चत्रा में लेकिन धनबाद में आपको बताया मैंने कि दो ही नाम पर चर्चा की तिकल मूव जो आप देखेंगे उसको देखकर यही लगता है कि राजपूत समुदाय से अगर दो वेक्ति फिलाल है तो दो में से एक का ही कटेगा ऐसा जिस तरीके से अनुमान लगाया जा सकता है तो अगर इसमें से चत्रा का मैंने बता दिया कि पांकी के जो विधायक ह नेता है और मनोज सिंग इन लोगों का नाम चल रहा है और किसले तिवारी जो युवा मुर्चा के अध्यक्स थे उनका भी नाम चल रहा है अब धनबाद और गिरिडी तो लगबक ये तैही है कि आसु का है और वो सीट और वहां से सर्वादिक जो है कि प्रबल संभावना है कि चंदप्रकास चौधरी ही लड़ेंगे लेकिन कुछ एक संभावना डक्टर लंबोदर मतो की भी है इन सब के अलावा इन सब के अलावा इन सब के अलावा आपको बता दे राजमाहल में ताला मारांडी इस बार आए हैं तो ये मामला इंट्रेस्टिंग होगा और इस लेकिन आप देखे होंगे कि सुनिल सिंग जो आप चत्रा के सांसद हैं उनके खिलाव भी कारिकरताओं ने नाराजगी जताई थी बीजेपी अपने सर्वे रिपोर्ट के अनुसार से टिकट बाटी की कारिकरता बले ही नाराज हो अगर आम जनता नाराज नहीं है तो उनक टिकट मिलता है इसके आलावा जैसे जमसेदपूर से जमसेदपूर से दो नाम पे प्रबल पे चर्चा हुई कुनाल सारंगी और विदूत वरन मातो लेकिन कुनाल सारंगी को मिला संजे सेट की कई मामलों में तारिफ कर चुके हैं स्वेम परदान मंत्री और वो लड़ने मनिश जैसवाल का लगबग बहुत पहले से तैय हो गया था और जैन सिनाय को जब यह पता चल गया उनको अधिकारिक तोर पे बोल दिया गया कि इस बार आपको ड्रॉप किया जा रहा है तो उन्होंने सक्रिय राजनीती से फिलाल अपने आपको किनारा ही कर लिया सबसे जादा मनोजी वही सवाल में लेना चाह रहा था कि आज जब ट्वीट उन्होंने किया था दोपहर को तकरीबाना और उन्होंने ये कहा कि मैं मैंने राश्टी अध्यक्ष से ये कहा है कि मुझे चुनावी राजनीती से मुक्त किया जाए और मैं बैस्विक परियाव परन संकट जैसी समस्याओं पर आगे काम करना चाहूंगा इसके अलावा ऐसा ही ट्वीट गौतम गंभीर जो है वो सांसत थे पूर्वी दिल्ली से उनकी तरब से ट्वीट आया जो ट्वीट की भासा थी वो एक जैसी लग रहे है तो सरकार को भी जब लगता है कि इस आद जबरिया रिटार्मेंट कर देते हैं तो यो आरच सब्द इस्तमाल होता है तो यह जबरिया रिटार्मेंट गौतम गंभीर और जैन सिना को दिया गया था राजमाHL सीट पर चरचा आपसे चाहूंगा आपकी राय भी कि सबसे जादा जोर जो है राजमाHL पर था ने निश्चित किया दूसरी बात राज महल की है राज महल पर बहुत चर्चा थी खुद अमित शाह ने दुमका का दौरा किया उसके और कैंदरे राज्यमंत्रियों ने प्रवास किया वहाँ पर कारिकरताओं से बैठक की इसके बाद फाइनली ताला मारांडी को चुना गया तो इसका आधार क्या रहा होगा क्या फीडबेक रहा होगा और कैसे अपने आपको बीजेपी वहाँ मजबूत स्थिती में पाएगी उसका पूरा समी करन के देखिए सूरज में आपको बता दू ताला मारांडी जहारखन बीजेपी के फरदेश अत्यक्ष रह चुके हैं और वो एक सरल वेक्ति है कारेकरताओं से मिलने जुलने में कोई परेसानी नहीं है कुछ दिन पहले आपको आपने देखा होगा कि जब नेता प्रतिपक चमर भावरी भी गए थे तो वहां पर संख्यत समुदाय के भी लोगों ने काफी अधिक संख्या में उनका स्वागत किया था लिहाजा लिहाजा जो है बाबुलाल मारांडी जो वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष है इस पूरे लिस्ट को आप देख लेंगे तो यह समझ में आए आपको भी याद होगा आपने ही उस खबर को लिखा था लेकिन ताला मारांडी सुरू से ही बाबुलाल की पहली पसंद रहे हैं और राजमाहल सीट पे जब आगे केले चुनाओ लडा था तो वहां पर जीत हासिल की गई थी तो जो जारखंड में राजमाहल सीट और बिहा इस बात को भली बात ही मांते थे कि सुनिल सोरेन को लडाने से कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि वो सरल है और दूसरी बात जो वहां पर आ रही थी कि नहीं महिला उमिदवार के तरफ से लेकिन विधान सभा को देखते हुए उनका नाम हट गया और फिर से सुनिल सोरेन क को बताया ही विधूत वरन मातो चुकी उनका नाम चल रहा था और उन्होंने एक बहुत उनका कुनाल सरंगी का भी नाम चल रहा था तो उस समय हुआ कि मातो समुदाय से बीजे पी के तरफ से एक को तो रहना चाहिए तो वो बेस्ट आप्सन वहीं लगा कि जमसेदपूर म है आप देखेंगे जमसेदपूर लोग सभा में यह बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है कि महां से महतो समुदाय का उमिदवार होना चाहिए लेकिन फिर भी विदूत वरन मातो चुकी अकेले जाते हैं बीजे पी के तरफ से और आसू के तरफ से दूसरा होंगे चंद परका रही थी आपको याद होगा कि रात सबामे किसको भेजाजा तो इसमें कडिया मुंडा के पुत्रिजिक का भी नाम है आसा लकड़ा का भी नाम है इन सब के आलावा रहे ने जो आपको दो नामे बताना नाम का खुलासा किया था हौ और एक अदिकारी है जिनका फिल्हान लाम लेना उचित नहीं होगा वो भी राजसबा के उमिदवार हो सकते हैं हो सकता है कि वो बियारेस के लिए अपलाई कर दे और वो उमिदवार बन जाए मानोजी खोटी पर आप से लूँगा कि निश्चित रूप से वो बीजेपी के लिए गड़ की तरह रहा और जो स्टी आरक्षित भी है सीट और वहाँ पर बीजेपी सबसे बार जादा बार जीती करिया मुंडा ने लगातार वहाँ जीत दर्ज की 2019 में जब अरजुन मुंडा जीते तो जो जीत हार का अंतर था का काली चरन मुंडा से वो 1445 बोटों का ही मातर था और काफी करीबी अंतर से वो जीतने में सफल रहे तो इस बार जब अरजुन मुंडा को रिपीट किया गया निश्चित रूप से वो केंदर में मंत्री है और दो-दो मंत्रालाई संभाल रहे है तो क्या जो जनता है वहां की उन लोगों का जो फिडबेक रहा होगा क्या उसको पार्टी ने ध्यान में रखा होगा और खासतर पर केंदरिय मंत्री के तौर पर उनके कामकाज को भी जनता रही होगी ध्यान में कि उन brother निलकन सिंग मुंडा वो BJP में है उसके अलावा जो निलकर्ण सिंग मुंडा है और उनके अलावा जो आपको बता दे कि उस छेत्र में जो वहाँ पर उमिदवार थी ये आपका जो दया मनी बारला जी जी वो जो भोट लाई थी उनको टैक्ट करने के लिए अपने प्रक्ष में करने के लिए कॉंग्रेस ने उनको जो आइन कराया लेकिन करिया मुंडा राजनीति के बहुत मजे हुए खिलारी के तौर पर देखे जाते हैं आपको याद होगा कि पहले जब वो विधायक रा करते थे फिर जमसेदपूर से सांसद हुए तो उनको ये पता है कि जब वो छेत्र में रखे हैं अपने सी कराया में कोई भी रोड़ा नहीं है डियाजा इसी वज़त से अर्जुन मुंडा को फिर से दे दिया गया लोहर दक्ता से समीरोरा राटी अध्यर अध्य चे कर्णा के और समीरोराओ विधायक भी राच चुके हैं तो समीरोराması को देना लाज्मी था हाला कि महां से दो ना लकड़ा को इस बात की उपर ये तैय है कि आसा लकड़ा जिस तरीके से पाटी में उनका कद बढ़ा है इसी वर्स वो मानिनिये बनाने की कोशिस पाटी अपने तरफ से करेगी गोड़ा तो निसीकान दूबे का लगवाग अमूमन तैय ही था और ये भी तैय है आपको मैं ब केंद्रिय मंत्री मंदल में देखने को मिलेंगे हजारी बात से मनीज जैसवाल का पहले ही था चुकि जैन सिना पहले ही अपने पिता की लेगेसी को लेकर आये थे लेकिन जैन सिना पर ये आया था कि भाई आप अपने पिता को भी नहीं समझा पा रहे हैं आप में इतना अ के तोर पे फिलाल नहीं देख सकते हैं उनका उपयोग हो सकता है कि आपको भविस में दिखेगा किसी सलाकार के तौर पे उनको लोग याद करेंगे एक सवाल ये है कि एक सवाल ये था मेरा कि चुकि अभी 11 सीटों पर प्रत्यासियों का एलान हुआ है और तीन सीटें अभी अभी बाकी है क्या बाबूलाल मारांडी के लोग सभा चुनाओं लड़ने की संभावनाएं हैं? प्रेश casino ये उनने ठोबारि दे सकती है other haveivaard के जिसी आज्सू कहीं सब्सक्राइब कुंछे और ये लोगों का सीट-बटवारा अपस में' हो भी कुका है और अब धनबाद ए्कार थो धनबाद में अगर किसी का कटेगा तो चत्रा में बचेगा चत्रा में कटेगा तो धनबाद में बचेगा क्योंकि ये लोग राजपुत हैं तो दो राजपुत फिलाल हैं मैदान में और दोनों वहां से हैं दोनों प्रबल मतलब लगातार जीद के आ रहा हैं पियन सिंग भी और सुनिल सिंग भी तो फिलाल ये कोशिस की जा रही है कि ये राजपुत का टिकट कटे और एक कर रही जाए है बीच में हो सकता है कि धनबाद से राजप सिना को Ticket मिल जाए लाला जी जो जैन सिना सकते हैं तो उनको हो सकता है कि राजप सिना को एक महां से उम्मिदवार के तोर पर देखा जा सकता है ये मेरा आकलन है कि अब लिख रहे हैं तो उसमें कमेंट बॉक्स में भी ये कहा जा रहा था कि संभावत या शायद हजारी बाग सीट पर भी आजसु ने दावा किया था और ये इन कयासों को बल इसलिए भी मिला जब जैन सिन्हा का ये ट्वीट आया कि वो अब सक्रिय चुनावी राजनिती में हिस नहीं लेना चाहते तो ये कयास और भी जादा मजबूत हो गये कि वहाँ पर शायद आजसु ने दावा किया है तो इसके क्या इस इन चीजों को लेकर जो लिस्ट आया है उसके बाद मतलब इस बारे में कोई किसी तरह का कन्फूजन रह जाता है नहीं देखिए आजसु न ये जो मामला चल रहा था कि भाई वो बनियावर्ग से हो सूडी हो या फिर मातो समधाय का हो ये चल रहा था इसलिए पार्टी ने मनीश जैसवाल को दिया और हजारी बाद जो अब सीट खाली हो रहा है तो वो विधान सबा में उनके भी उमिदवार ते हैं वीजेपी किस इसको विधान सबा में वहाँ से उमिदवार बनाएगी तो इसलिए भी लेकिन फिलाल लिस्ट देखकर यही लग रहा है कि अगर पार्टी ने सबसे ज़्यादा किसी की बात मानी है तो अपने परदेश सद्यक्ष भावुलाल मरंडी का जारखंड से थोड़ा सा बाहर हम लोग निकलते हैं और केंदर के स्तर पर बात करते हैं कि 1955 सीटों पर उमिदवारों का एलान हुआ है इसमें 47 युवा है 28 महिला है ST 27 है ST 18 है 27 SC है और पिछड़ा वर के 57 उमिदवारों को पहली लिस्ट में टिकट दिया गया है इसको किस तरह से देखते हैं आप देखिए अभी तो यह जब पूरा एलान होगा तो मोदी जो तीन बाते कह रहे हैं कि हम दलित वर्ग का प्रतनित देखना चाहते हैं पिछड़े वर का वो भी आपको दिखेगा और रिजर्बेशन के टेगरी में जो 33 परतिसत महिलाओं की बात है वो भी आपको देखने को मिलेगी जब पूरा बीजेपी का लिस्ट सुची जारी हो जाएगा तो हो सकता है कि आपको यह सारी चीज़े देखने को मिलेगी चलिए सुक्या मनो जी तो जो दर्सक हैं आपने सुना और जारखंड के सभी सीटों पर क्या समीकरन बीजेपी सोच रही है आप देखेंगे कि लोहरदगा सीट पर सुदर्शन भगत जो है इस बार चुनाव नहीं लड़ रहे हैं जो है हजारी बाग सीट पर एक बड़ा बदला हुआ है जयन सिन्ना ने सुबह ही ये ट्वीट करके कहा था कि वो सक्रिय राजनीती से चुनावी राजनीती से सन्यास ले रहे हैं संगठन में और तरीके से जुड़े रहेंगे तो ये कयास लगाये जाने लगे थे कि वहाँ पर वो बदला होगा वहाँ मनीज जैसवाल को टिकट दिया गया है जो फिलहाल अजारी बाग सदर से विधायक हैं और राजमहल लोग सभासीट जिसकी सरवाधिक चर्चा थी क्योंकि पिछले कई टर्म से बीजेपी वहाँ जीत नहीं पाई फिलाल गडबंधन के की तरब से जारकन मुक्ति मोर्चा के विजय हासदा वहाँ पर सांसद हैं तो ताला मरांडी जो बोरियो विधानसभा सीट का परतिनिधित्व करते रहे हैं दो बार से वहाँ पर विधायक रहे हैं पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं वो पाटी के तो उनको मौका दिया गया है इसके अलावा दुंका से सुनिल सौरेन को रिपीट किया गया है और संजय सेट जो हैं राची से चुनाव लड़ेंगे जमसेदपूर से विद्दूद बरन महतुद लोजाव लड़ेंगे सिंभुम से गीदा कोड जो हैं वो चुनाव लड़ेंगी लोहर दगा से समीरु राव चुनाव लड़ेंगे जो अब तक राजसभा सांसत थे पलामू से विश्नु दयाल राम और ये जो लिस्ट है वो सामने आई है फिलहाल बीजेपी ने सुलह राज्य और दो केंदर सासित परदेशों के 1952 हैं मंत्री अमित्साह चुनाव लड़ने वाले हैं हमेजा जट दिजे सुक्रिया